नमस्कार दोस्तों मैं नवीन स्वागत करता हूँ आप सभी का NBT लाइफ में दोस्तों रक्षा बंदन का त्योहार भाई बहन की पवित्र रिष्टे का प्रतीक है रक्षा बंदन की दिन बहने अपने भाईयों की कलाईयों पर राखी बांती है ऐसे में दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको राशी के अनुसार अपने भाई को किस रंग की राखी पहनानी चाहिए मेश और व्रिश्चिक राशी यदि आपके भाई की राशी मेश या विर्षिक है तो आपको लाल रंग की राखी अपने भाई की कलाई पर बांदनी चाहिए क्योंकि इन दोनों ही राशियों का स्वामी लाल ग्रह मंगल है इससे आपके भाई को जीवन में अच्छे परिणा मिलेंगे और उनके अंदर उर्जा का संचार भी देखने को मिल सकता है विर्षब और तुला राशी आपके भाई की राशी अगर विर्षब या तुला है तो आपको उन्हें सफेद या हलके नीले रंग की राखी बांदनी चाहिए ऐसा करने से शुक्र ग्रह की कृपा आपके भाई को मिलती है और उनके जीवन में सुक समर्द्धी आती है मिथुन और कन्या राशी वालों के स्वामी बुद्ध ग्रह है तो इन दोनों राशियों के भाईयों को अपनी बहनों से हरे रंग की राखी बनवानी चाहिए ऐसा करने से भाई बहन के बीच का प्रेम बना रहेगा और ग्रह दोश भी दूर होंगी करक राशी के जातकों के स्वामी राखी चंद्रमा है इसलिए इनके लिए पीले या सफेद रंग की राखी सबसे अच्छी मानी जाती है इन दोनों रंग की राखियां पहनने से आपके जीवन में खुशाली आएगी और मन प्रसंद बना रहेगा इसलिए आपके भाई की राशी भी अगर करक है तो आपको भी इन रंगों की राखी ही अपने भाई को पहनानी चाहिए सिंग राशी इस राशी के स्वामे ग्रह सूर्य है तो बहतर होगा जिनके भाई इस राशी के हैं उनकी बहने अपने भाईयों के लिए पीली लाल या फिर सुनहरे रंग की राखी खरी दें अगर आप इन रंगों की राखियां अपने भाई को पहनाती हैं तो उनको आरोगय की प्राप्ति होगी और साथ ही उनकी आयू भी लंबी होगी धनो और मीन राशी इन दोनों राशियों के स्वामी ब्रश्पति ग्रह हैं इसलिए इनके लिए पीला रंग शुब माना जाता है इनकी बहनों को इनके लिए इसी रंग की राखी खरीदनी चाहिए ऐसा करने से भाईयों के जीवन में सकारात्मक्ता आएगी मकर और कुम्ब राशी इन दोनों राशियों के स्वामे ग्रह शनी है इसलिए अगर आपके भाई की राशी इन दोनों राशियों में से एक है तो आपको उन्हें गहरे नीले रंग या फिर गहरे हरे रंग की राखी बांदनी चाहिए दोस्तों राखी का त्योहार आप सभ झाल झाल